मकी कभी एक और ये हमारे यह गलत रसमों रवाज हैं एक और जहेज लेकर ने आती बहुत सऩरे पाहिसा बिन हाथ टलाग लेवाद देते ये लालची लोग होते में रिष्टा करना है सिसे बचाओ का बहुत जादा जहेज लेके आ जाती उसकी वज़े से रिष्टा टूड़िया था क्यों कि जब जहेज लेके आ जाती है तो किसी को समझती नहीं है किसी को इंसान नहीं समझती पूरी फैमली में किसी से बात नहीं करती वह समझती मैं यहां की रानी पूरा घर मेरा है तो उसस समनी लगते हैं हताय क्यों अपने शार को भी कुछ निया समख्ती तो तंगआ को भी लात मर के बगा देता थ . तो यह भी होना है कर भी जहस ना लाने की वैसे प्लाक हो तो अभ्य कोई वरत ला भी रही है तो उसको अपनी अपनी हद में रहना चीए अपना माल खर्च करना जो भी लगाना उस शोहर से पूछ कर रहा है यह भी हदीस अल्ला करें कि एक और अपना भी माल खर्च करें तो शोहर से पूछ के और जो जॉब करती है कहीं पर काम करती है कमाती है यह मसला भी बन जाता है तलाक तक ले जाता है क्योंकि ज काम बच्चों की परवरिश करना सबकी ड्यूटी अलग अलग है कमाना पैसे लाना ये शाओर का काम है अभी औरत कमाएगी तो बच्ची कौन देखेगा ये भी कमारा वह भी कमारी बच्चों को कौन देखेगा तो बच्चों की परवरिश करना ये औरत की जिम्मेदारी और क झाल झाल